icc की नई रैंकिंग आई, कैप्टन रोहित ने लंबी छलांग लगाई। जी हाँ, कैप्टन rohit sharma नंबर-2 पर पहुंच गए हैं। नंबर 1 पर पाकिस्तान के कैप्टन babar azam है, क्योंकि ये जो वनडे रैंकिंग आई है इसमें काफ़ी ऊपर नीचे हमें नजर आया है, उथल पुथल हो गया है। क्योंकि यहाँ पर पहले हम देखते थे कि हालांकि babar azam तो नंबर 1 पर ही थे कुछ समय पहले, लेकिन रोहित एकदम से नीचे से ऊपर आए हैं, क्योंकि शुभमन गिल को पीछे छोड़ दिया है रोहित ने। और ऐसा इसलिए क्योंकि रोहित शर्मा ने भाई बड़ा ज़बरदस्त बल्लेबाजी की थी श्रीलंका के खिलाफ, जो अभी हाल ही में भारत की सीरीज हुई थी। भारत को भले ही हार का सामना करना पड़ा हो और बुरी हार हुई थी भारत की, लेकिन उस सीरीज के बाद, उस हार के बाद अब भारतीय जो बल्लेबाजों की रैंकिंग आई है उसमें 3 भारतीय हैं टॉप 10 में। तो आई थिंक अच्छा लगता है भारतीय बल्लेबाजी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें। लेकिन यहाँ पर virat kohli को नुकसान जरूर पहुंचा है, क्योंकि virat kohli एक समय नंबर 1 पर रहते थे, नंबर 1 की कुर्सी पर बैठे हुए थे, लेकिन अब virat kohli नंबर 4 पर आ गए हैं। अगर आप इस रैंकिंग को देख रहे होगे तो यहाँ पर 824 रेटिंग अंक लेकर babar azam नंबर 1 पर हैं, नंबर 2 पर रोहित हैं, उसके बाद शुभमन गिल हैं और उसके बाद virat kohli हैं। लेकिन virat kohli का दोस्तों कहीं ना कहीं वो खुद ही रिस्पॉन्सिबल है इसके लिए, क्योंकि virat kohli स्पिन के जाल में फंसते नजर आए थे श्रीलंका के खिलाफ सीरीज में। हमें यह लगा था कि कमबैक हुआ है, लंबे समय बाद कमबैक हुआ विराट का, तो यहां पर विराट का बल्ला गरजेगा, लेकिन विराट तो वही स्पिनर के सामने स्ट्रगल करते नजर आए और विराट के रन ही नहीं आए, और इसीलिए भारत शायद ये सीरीज भी हार गया, क्योंकि हमें लगा था कि रोहित और विराट का बल्ला गरजेगा, लेकिन यहाँ तो रोहित ही रन बनाते रहे। ऐसा लगा कि रोहित ही खेल रहे हैं बस, बाकी बल्लेबाज तो आया राम गया राम वाली कहानी हमें नजर आई थी, क्योंकि वेल्लालागे को विकेट्स दे बैठे थे, वहां पर वेंडरसे को विकेट दे बैठे थे। और यहाँ पर अगर देखें तो वनडे में बॉलिंग की बात करें तो वहां पर फिलहाल केशव महाराज का राज है, क्योंकि केशव महाराज नंबर 1 पर बने हुए हैं, उसके बाद जोश हैजलवुड हैं और नंबर 3 पर यहां पर एडम जाम्पा है। और टेस्ट रैंकिंग की बात करें तो बल्लेबाजों की टेस्ट रैंकिंग में joe root नंबर 1 पर बने हुए हैं, केन विलियमसन नंबर 2 पर हैं, नंबर 3 पर babar azam है, नंबर 4 पर डैरिल मिचेल हैं। और वहीं अगर टी ट्वेंटी बैटिंग की बात करें तो वहां पर ट्रेविस हेड फिलहाल नंबर 1 पर हैं, सूर्य कुमार यादव नंबर 2 पर हैं, नंबर 3 पर फिल सॉल्ट हैं और नंबर 4 पर यशस्वी जायसवाल हैं। यानी कि ये कहीं ना कहीं हमें ये देखना होगा कि भारतीय टीम को अगर देखा जाए तो यहाँ पर अच्छा खेल दिखाना होगा, खासकर एशियन कंडीशंस में, क्योंकि अगर आप वनडे की रैंकिंग देखेंगे तो उसमें टॉप 5 में 4 एशिया के खिलाड़ी हैं, जिसमें babar azam नंबर 1 पर हैं, उसके बाद रोहित, फिर गिल, फिर विराट। तो ऐसे में भारतीय टीम को अच्छा खेलना होगा, स्पिन को अच्छा खेलना होगा, और इन्हीं कंडीशंस में जहां पर श्रीलंका सीरीज भारत हार कर आया है, और ऐसे में काफ़ी दिलचस्प होगा कि आगे अपकमिंग जो टूर्नामेंट आने वाला है चैंपियंस ट्रॉफी है, तो ऐसे में भारत को थोड़ा और अच्छा खेलना पड़ेगा, भारतीय बल्लेबाजों को स्पिन का तोड़ निकालना होगा। लेकिन यहाँ पर रोहित की जो बैटिंग थी वो बड़े मज़ेदार थी, ना सिर्फ वनडे बल्कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जब भारत जीता था तो वहाँ पर भी रोहित का शानदार कंट्रीब्यूशन था, क्योंकि बल्ले से जिस तरीके का आगाज वो करते हैं पारी का बड़ा मजा आता देखकर उनकी बल्लेबाजी, क्योंकि अटैकिंग क्रिकेट वो खेलते हैं और जिस अप्रोच के साथ खेलते हैं वो बड़े अच्छा लगता है, क्योंकि इंटेंट शो करते हैं और वही इंटेंट उन्होंने श्रीलंका सीरीज में भी नजर आया था और इसीलिए वो अब नंबर 2 पर आ गए हैं। खैर, इस वीडियो को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, और अभी तक अगर आपने न्यूज़ नेशन और News Nation Sports को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट कर लीजिए।